नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। चैप्टर नंबर नाइन शुरू हो रहा है ये Ramesh Singh की किताब का, इंडस्ट्री और Infrastructure के बारे में यहाँ पे बात होगी। ठीक है भाई, तो क्या क्या देखेंगे हम लोग, क्या क्या इंडस्ट्रियल पॉलिसीज रही हैं अब तक, एफडीआई पॉलिसी मेजर्स क्या हैं, ease of doing business, Indian infrastructure में क्या चल रहा है, बहुत सारी पावर स्कीम्स। देखिए इस चैप्टर में बहुत हद तक करंट अफेयर्स की चीज़ें रिपीट होंगी और ओवरऑल आप कह सकते हो कि पहले जो स्कीम्स आई हैं वो फिर से रिपीट होंगी। तो जैसा पिछले चैप्टर में हो रहा था ना कि बहुत सारी स्कीमें पुरानी रिपीट हो रही थी, वही यहाँ पे भी रिपीट होंगी। तो जितना ज़रूरी है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है वो मैं आपको बता दूंगा। पूरी स्कीम का एक एक प्रोविजन नहीं पढ़ाऊंगा, रीजन बीइंग फिर चीज़ें खत्म नहीं होंगी और वो ज़रूरी भी नहीं है। ठीक है, ये अगर आप Ramesh Singh की किताब देखोगे इतनी मोटी है और उसमें इतनी ज़्यादा इरेलीवेंट चीज़ें लिखी हुई कि सब आपको नहीं पढ़नी है। तो जो पढ़ना है उसको आपके सामने लाऊंगा, जो नहीं पढ़ना है वो स्किप हो जाएगा। ठीक है, तो आप बस चाहे तो इस फिगर को देख लें, वैसे तो यहाँ पे कुछ दिखने वाला है नहीं, चाहे अपनी आंख बंद करके लेट जाओ, लेक्चर को ध्यान से सुनते रहिए। ठीक है भाई, तो इसके शुरुआत में क्या चीजें हमने देखी भाई, अगर आप वेस्टर्न इकोनॉमीज की बात करोगे, जब तक हमारा देश आजाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तब तक वेस्टर्न इकोनॉमीज अपनी सक्सेस स्टोरीज लिख चुकी थी। वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो चुका था, वो ऑल रोड ऑलमोस्ट डेवलप्ड बनने की तरफ थी। यूएसए तो ठीक ठाक डेवलप्ड था, अब यूरोप में गड़बड़ा गया था मामला। 1939 से लेकर 1945 तक वॉर चला था तो पूरी तबाही मच गई थी, तो उसको समय लग गया, कम से कम 30-40 साल लग गए उससे उभरने में। बट ओवरऑल इंडस्ट्रियलाइजेशन में यूके, जर्मनी, यूएसए जैसी कंट्रीज इंडिया से बहुत आगे थी। हम तो बिल्कुल ही रूरल इकोनॉमी थे, बिल्कुल ही हमारी इकोनॉमी डायलिपेटेड स्टेट में थी और उसको ठीक करने की जरूरत थी। और हमारे सामने बहुत सारे चैलेंजेस थे। कैसे कैसे चैलेंजेस? तो भैया जबरदस्त मास पॉवर्टी, लोगों के पास खाने के पैसे नहीं, खाने पीने के फूड ग्रेन्स कम पड़ रहे हैं, हेल्थ केयर गड़बड़ा रही है, फिर industry, infrastructure, science and technology, higher education, इन सब इलाकों में भी ध्यान देने की जरूरत थी। और यहाँ पे हैवी कैपिटल इन्वेस्टमेंट की जरूरत थी। क्योंकि हैवी कैपिटल इन्वेस्टमेंट हमारे देश में हुआ नहीं था, हमें ये जो फॉरेन कॉलोनियल रूलर्स थे इन्होंने पूरी तरीके से लूटा था। और ये भी जरूरी था कि हमारी इकोनॉमी बहुत तेजी से बढ़े, क्योंकि अगर लोगों की जेब में पैसा डालना है तो इकोनॉमी का बढ़ना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे हमारी भारत सरकार ने एक डिसीजन लिया। पहले तो हमारी भारत सरकार के पास दो चॉइस थे कि एग्रीकल्चर को प्राइम मूविंग फोर्स बनाए या इंडस्ट्री को प्राइम मूविंग फोर्स बनाए, और हमारी सरकार ने इंडस्ट्री को प्राइम मूविंग फोर्स बनाया। इसके बारे में हमने Ramesh Singh की शुरुआती चैप्टर्स में बात की है, पूरी थीसिस हुई थी इस बात के ऊपर, हमने बहस की थी कि इंडस्ट्री को प्राइम मूविंग फोर्स बनाया जाए या एग्रीकल्चर को बनाया जाए, एग्रीकल्चर को ना बनाने के क्या नुकसान है और इंडस्ट्री को बनाने के क्या फायदे हैं, इन सब चीजों के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। लेकिन हमको ये पता है कि prime moving force was industry. तो ये जो सेकेंडरी सेक्टर है, सेकेंडरी सेक्टर मतलब मैन्युफैक्चरिंग, कंस्ट्रक्शन, इस प्रकार की जो इंडस्ट्री है वो हमारी इकोनॉमी की डेवलपमेंट को लीड करेगी। और नाइनटीन थर्टीज में जब हमारा फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा था ना, इंडिपेंडेंस मूवमेंट चल रहा था ना, उसी समय पे हमारे नेताओं ने डिसाइड कर लिया था कि हाँ भाई हमारी प्राइम मूविंग फोर्स तो इंडस्ट्रियलिज्म ही होने वाली है।
आप देख लीजिए सुभाष चंद्र बोस जैसे लीडर्स, जवाहरलाल नेहरू जैसे लीडर्स और भी जो युवा नेता थे आपके इंडियन नेशनल कांग्रेस में, वो इंडस्ट्रियलाइजेशन में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे। हालांकि वो सोशलिस्टिक टेंडेंसीज में भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे। उनका ये मतलब था कि भाई सरकार सारे काम करे, यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर को एंट्री ना दी जाए, लेकिन इंडस्ट्रियलाइजेशन उनको करना था। उनको पता था कि मॉडर्नाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन दोनों की जरूरत पड़ेगी। अब जब हम आज़ाद हुए तो जैसा उस समय की गवर्नमेंट थी उसने डिसाइड किया भाई गवर्नमेंट का एक मेजर रोल था, एक्टिव रोल था, और इंडस्ट्रियल सेक्टर में बिल्कुल डोमिनेंट रोल था आपका सरकार का। गवर्नमेंट ओन कंपनीज को यहाँ पे सरकार की तरफ से मदद मिली, ये एक्सपेंड की गई और इनको फेमसली बोला गया पीएसयूज। जो नौकरी वाली तैयारी करते हैं ना, तो भाई पीएसयू की तैयारी कर रहे हैं, तो अब पीएसयू तो बहुत सारे हैं भाई, एनटीपीसी भी पीएसयू है, ओएनजीसी भी पीएसयू है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन भी पीएसयू है, गेल भी पीएसयू है। अगर आप बैंकिंग में चले जाओ तो यू की जगह बी हो जाता है, पब्लिक सेक्टर बैंक हो जाता है, तो Punjab National Bank, State Bank of India, Canara Bank, ये सब वेल सॉर्ट आउट आफ्टर नौकरियां, मतलब इन सब नौकरियों में जाने के लिए लोग तरसते हैं। आप टेक्निकल फील्ड में हो, जनरल फील्ड में हो, देखिए बैंक वगैरह जाने के लिए लोग कितना एग्जाम वगैरह देते हैं, कॉम्पिटिशन भी आज की डेट में बहुत टफ हो गया। तो कुल मिला के आप देखोगे तो शुरुआत में जो इंडियन इकोनॉमी की डेवलपमेंट हुई उसमें गवर्नमेंट का एक बहुत मेजर रोल था। ठीक है, गवर्नमेंट ने इस बात में लोगों को बोला कि नहीं भाई अभी के लिए प्राइवेट सेक्टर उस हद तक पेनिट्रेट नहीं करेगा इकोनॉमी में, अभी के लिए सरकारी सेक्टर एक मेजर रोल प्ले करेगा। ये अलग बात है कि state role in the economy बहुत रेडिकली बदलेगा नाइनटीन नाइंटीज़ में जब इकोनॉमिक रिफॉर्म शुरू होंगे, और वो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आज तक देखे जा रहे हैं। अब तक जो कुछ भी हुआ है, फिर से सुनिए, अब तक जो कुछ भी हुआ है उसको समझने के लिए हमें भारत सरकार की उन इंडस्ट्रियल पॉलिसीज को समझना पड़ेगा जो भारत सरकार ने एक एक करके लॉन्च की हैं। जैसे कि for example industrial policy revolution 1948, फिर 1956 में आई, फिर उसके बाद आप देखोगे तो 1969 में आई, 1973 में आई, फिर 1985, 1986 में, 1980 में भी आई थी, 1977 में भी आई थी। तो 1991 से पहले काफ़ी इंडस्ट्रियल पॉलिसीज आ चुकी हैं और कुछ कुछ पॉइंट्स इन इंडस्ट्रियल पॉलिसीज के हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। कोविड नाइनटीन का क्या इंपैक्ट रहा है हमारी इंडस्ट्रीज के ऊपर, उसके स्टैटिस्टिक्स मैंने आपके साथ करंट अफेयर्स में बहुत डिस्कस किए हैं। उसका लिए आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, मेरे पहले के करंट अफेयर्स की पीडीएफ पढ़ सकते हैं, मेरे चैनल पे ओवरऑल चीज़ें अवेलेबल हैं। ठीक है, सारे करंट अफेयर्स के सारे एडिटोरियल्स के लेक्चर अवेलेबल हैं, तो आप उन लेक्चर्स को भी जाके देख सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं इन इंडस्ट्रियल पॉलिसीज को। आगे बढ़ने से पहले लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहें तो आप कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। ज्वाइन बटन दबा के जरूर हेल्प करें दोस्तों, अगर आप ज्वाइन बटन दबा सकते हैं डेफिनेटली दबाइए। नेक्स्ट बात करते हैं Industrial Policy Resolution 1948 की। क्या बताया जा रहा है यहाँ पे इसके बारे में?
इंडिपेंडेंट इंडिया का सबसे पहला Industrial Policy Statement, और यहाँ पे हमारा model of economic system decide किया जो कि है मिक्स्ड इकोनॉमी। अब मिक्स्ड इकोनॉमी का क्या सीन है, तो भाई ना हमारी इकोनॉमी पूरी तरीके से क्लोज्ड है, ना इकोनॉमी पूरी तरीके से ओपन है, थोड़ी क्लोज्ड है थोड़ी ओपन है। हालांकि ज्यादातर आप देखोगे तो हमारी इकोनॉमी क्लोज्ड ही थी। जिस हिसाब का आप इंटरनेशनल ग्लोबलाइजेशन देखेंगे, दुनिया एक दूसरे के साथ जुड़ती हुई नजर आएगी, हम थोड़ा बहुत इकोनॉमी के टर्म्स पे पूरी दुनिया से सेग्रीगेटेड थे। लेकिन फिर भी Industrial Policy Resolution 1948 पहली इकोनॉमिक पॉलिसी इसने बोला हम मिक्स्ड कंट्री होंगे, मिक्स्ड इकोनॉमी होंगे। फिर ये बोला गया कि कुछ इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज को सेंट्रल लिस्ट के अंदर रखा जाएगा, जैसे कि coal, power, railway, civil aviation, arms और एम्यूनिशन और डिफेंस। इन इंडस्ट्रीज को रिजर्व किया जाएगा किसके लिए, केंद्र की सरकार के लिए। यहाँ पे सिर्फ आप कह सकते हो कि सेंट्रल लिस्ट हो गई, आप ये समझ लीजिए। और वहीं पे स्टेट लिस्ट बनाई गई, स्टेट लिस्ट में medicine, paper, textile, cycles, rickshaw, two wheeler. तो कुल मिला के coal, power, railway, civil aviation, arms and ammunition, इसमें जो भी कंपनी बनाई जाएगी वो कंपनी प्राइमरली सेंट्रल गवर्नमेंट की होगी। बाकी स्टेट लिस्ट वाले paper, medicine, textile, cycles, rickshaws, two wheelers, इसमें एक राज्य की सरकार भी अपनी कंपनियां बना सकती हैं। ऑब्वियसली बात है, राज्य की सरकार के लिए उस समय पावर, रेलवेज इन सब में बनाना अलाउड नहीं था। और बहुत कम ऐसी इंडस्ट्रीज थी जिनको प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट के लिए खुला छोड़ा गया। बहुत मुश्किल था उस समय पे प्राइवेट सेक्टर का एंट्री पा पाना। और इस पॉलिसी के लिए 10 साल का रिव्यू पीरियड भी रखा गया। तो 10 साल का रिव्यू पीरियड मतलब कि 1948 में Industrial Policy बनी है तो 1958 में इस बात को रिव्यू किया जाएगा कि Industrial Policy कैसा परफॉर्म कर रही है। For forward to fast forward to Industrial Policy Resolution 1956। अब Industrial Policy Resolution 1948 के जस्ट 8 साल बाद ये 1956 वाली पॉलिसी आ गई। और 1956 की पॉलिसी में आप कह सकते हो क्या जो इंपैक्ट था, देखिए Industrial Policy Resolution जो 1956 का आया था ये one of the most major था, और इसके बाद जो मेजर चेंज आएगा वो उन्नीस सौ इक्यानवे 1991 में आएगा। तो 1956 के बाद जो भी आपको पॉलिसी रेजोल्यूशंस देखने को मिलेंगे 69 में, 85 में, 86 में, वो कहीं ना कहीं Industrial Policy Resolution 1956 में बस थोड़ा इंप्रूवमेंट कर रहे होंगे। Revolutionary change Industrial Policy Resolution 1956 के बाद 1991 में ही देखने को मिला। अब देखते हैं कि ऐसा क्या आया Industrial Policy Resolution 1956 में। देखिए हमारे देश की जो सरकार थी वो थोड़ा कॉन्फिडेंट थी हमारी Industrial Policy को लेके। हम लोग एक इंडस्ट्रियल पावर हाउस बनने की तरफ अग्रसर थे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो 3 शेड्यूल्स बनाए गए और इंडस्ट्रीज को रिजर्व किया गया। इंडस्ट्रीज को रिजर्व किया गया क्या मतलब है कि भाई इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में यही धंधा कर सकता है, मतलब गवर्नमेंट कहाँ धंधा कर सकती है, प्राइवेट सेक्टर कहाँ धंधा कर सकता है। तो 3 शेड्यूल्स बनाए गए। पहला शेड्यूल था शेड्यूल ए, ठीक है भाई।
इस शेड्यूल ए में 17 इंडस्ट्रियल एरियाज थे in which centre was given complete monopoly. This industry set up under the provision were known as central public sector undertakings, later getting popularity as PSUs. Though the number of industries were 17, the number of PSUs set by the government went to 254 by 1991. मतलब 17 सेक्टर्स में पूरी तरीके से केंद्र सरकार के लिए रिजर्व कर दिए गए। और इसमें कंपनी कौन खोल सकता है, तो केंद्र सरकार द्वारा ओन्ड कंपनी ही खोली जा सकती है, जिसको बोला जाएगा central public sector undertaking CPSU। कुछ public sector undertaking state government द्वारा ओन होती है, उनको आप एसपीएसयू बोलते हो, स्टेट पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। यहाँ शेड्यूल ए के अंदर थी central public sector undertakings. Industry, total number of industries मतलब इलाके जहां पे इंडस्ट्री खुल सकती है 17। और उन्नीस सौ इक्यानवे तक आप देखोगे कि यहाँ पे नाइन दो सौ चौवन कंपनीज खुल गई थी जो पूरी सेंट्रलाइज्ड थी। और इसमें वो कंपनीज भी थी जिनका काफी हद तक नेशनलाइजेशन भी हुआ है। आप देखोगे कि 1960 से लेकर 1980s में बहुत सारी प्राइवेट इंडस्ट्रियल यूनिट्स का सरकार ने नेशनलाइजेशन कर दिया, तो वो भी इसमें इंक्लूड कर दी गई थी। फिर जो दूसरा शेड्यूल बनाया गया रिजर्वेशन ऑफ इंडस्ट्रीज में होता शेड्यूल बी, यहाँ पे 12 इंडस्ट्रियल एरियाज को डिसाइड किया गया। इनमें राज्य की सरकारों से ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि वो इनिशिएटिव्स लेंगे, कंपनी बनाएंगे, ठीक है ना। और आप कह सकते हो कि with a more expensive follow by the private sector, मतलब बाद में प्राइवेट सेक्टर भी इसमें इन्वॉल्व हो सकता है। कुल मिला के आप ये देखोगे कि शेड्यूल बी में 12 इंडस्ट्रियल एरिया जिसमें प्राइमरली रोल प्ले करना है राज्य की सरकार को, और कुछ हद तक प्राइवेट जो कॉर्पोरेट्स हैं वो भी यहाँ पे एक रोल प्ले कर सकते हैं। इस शेड्यूल में कंपलसरी लाइसेंसिंग के प्रोविजंस थे। अब आप बोलोगे what is this compulsory licensing? Compulsory licensing मतलब कि आप ऐसा समझ लीजिए कि अगर प्राइवेट सेक्टर को किसी भी पर्टिकुलर कंपनी में घुसना है या कंपनी बनानी किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्रियल एरिया में घुसना है, तो कंपनी बनाने से पहले उसको उस चीज का लाइसेंस लेना पड़ेगा। कंपनी बनाने के बाद अगर उसको अपना प्रोडक्शन बढ़ाना है तो लाइसेंस लेना पड़ेगा। और फिर तीसरी आ गया शेड्यूल सी। शेड्यूल सी में जो शेड्यूल ए में नहीं आता है, जो शेड्यूल बी में नहीं आता है, वो पूरा का पूरा शेड्यूल सी में आ गया। और ये शेड्यूल सी पूरी तरीके से प्राइवेट सेक्टर एंटरप्राइजेस के लिए खुला हुआ था। हालांकि यहाँ पे भी लाइसेंसिंग प्रोविजंस थे, डेफिनेटली यहाँ पे लाइसेंसिंग प्रोविजंस थे। तो ओवरऑल कोई भी प्राइवेट कंपनी को अपने ऑपरेशन शुरू करने से पहले शेड्यूल सी में जो भी इंडस्ट्रियल इलाके दे रखे हैं उसमें भी ऑपरेशन शुरू करने से पहले यहाँ पे लाइसेंस लेना पड़ेगा प्राइवेट सेक्टर की कंपनीज को, ठीक है भाई। प्लस जो भी प्राइवेट सेक्टर कंपनीज बनेंगी वो सोशल और economic policy of the state को भी इंप्लीमेंट करने की कोशिश करेंगी और ओवर उनका प्रॉपर तरीके से रेगुलेशन होगा। Industries development and regulation act के हिसाब से और जो भी रेलिवेंट लेजिस्लेशन लगेंगे इन कंपनीज को रेगुलेट करने के लिए उन एक्ट्स के हिसाब से इनका रेगुलेशन होगा।
एक और बात दोस्तों, ये जो आपका शेड्यूल बी है ना, ये जो शेड्यूल बी में जो 12 इंडस्ट्रियल इलाके राज्य की सरकारों को और कुछ हद तक प्राइवेट सेक्टर को दिए गए थे, याद रखिएगा कि इन 12 इंडस्ट्रियल इलाकों में केंद्र की सरकार भी कंपनी बना सकती है। तो ऐसा नहीं है कि केंद्र की सरकार ने शेड्यूल ए के अंदर 17 इलाके लिए वहीं पे केंद्र की सरकार की कंपनी बनेगी। शेड्यूल बी के अंदर जो 12 इलाके थे वहां पे भी केंद्र की सरकार चाहे तो अपनी कंपनी बना सकता है। और ये जो नेशनलाइजेशन ड्राइव्स हुई ना 1960 से लेकर 1980s के बीच में, कहीं ना कहीं ओवरऑल देखा जाए तो पब्लिक बेनिफिट के लिए इनको समझा गया, लेकिन जो प्राइवेट कंपनीज थी उनसे काफी नाराज हुई। प्राइवेट कंपनी ने सोची अपना धंधा सेटअप किया, थोड़ा बहुत वो चलना शुरू हो गई, एकदम से सरकार ने आके बोला कि हम तुमको नेशनलाइज कर रहे हैं, तुम सरकारी कंपनी में बदल रहे हो। तो जो प्राइवेट कंपनी थी, जो प्राइवेट ओनर्स थे, उनको ऐसा लगा कि रिस्क हम ले रहे हैं, कैपिटल मार्केट से हम उठा रहे हैं, हम उसको प्रॉफिटेबल बना रहे हैं, और जब ये कंपनी प्रॉफिटेबल हो जाती है तो ये सरकार आके इसको प्राइवेटाइज कर देती है, तो ऐसे कैसे काम चलेगा। तो नेशनलाइजेशन जो किया सरकार ने, उसका कुछ नेगेटिव इंपैक्ट भी पड़ा। ये जो प्राइवेट प्लेयर्स थे इनके दिमाग में डाउट आया कि भाई ये तो कभी भी उठा के कुछ भी प्राइवेटाइज कर रहे हैं। तो इसके चलते जो इनोवेशन था वो भी थोड़ा कम हुआ। नेशनलाइजेशन के चलते हमारे देश में इनोवेशन कम हुआ, क्योंकि फिर एंटरप्रेन्योर्स ज्यादा विलिंग नहीं होंगे ना रिस्क लेने को। एंटरप्रेन्योर्स क्यों रिस्क लेते हैं? उनको लगता है कि हम पैसा कमा लेंगे, हमारा धंधा चल गया तो। अभी धंधा चला तो सरकार कंपनी नेशनलाइज कर लेगी, तो उनको लगेगा कि यार धंधा हम चलाएं और नेशनलाइज ये कर लेंगे तो फायदा क्या है। तो ये बात है। फिर आप देखो कि ओवरऑल ये जो क्लासिफिकेशन हुआ उसमें गवर्नमेंट ओन्ड कंपनीज को बहुत इंपॉर्टेंस दी गई। बोलबाला था सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स का। ओवरऑल प्लानिंग प्रोसेस में एक बहुत मेजर रोल प्ले करने वाली थी सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, और शुरुआत में उन्होंने बहुत अच्छा काम भी किया है। शुरुआत में नेहरू जी ने पीएसयूज को बोला टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया, इनकी इंपॉर्टेंस को देखते हुए, लेकिन बाद में यही टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया बहुत सारे अनसस्टेनेबल होने लगे, उनके खर्चे बढ़ने लगे, ठीक है ना, वो प्रॉफिटेबल होने के साथ लॉस में जाने लगे। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन जीतने के लिए बोल देती थी हम इतनी नौकरियां पैदा करेंगे, नौकरियां निकालते जा रहे हैं, निकालते जा रहे हैं, पीएसयू में जरूरत है नहीं, कोई इनोवेशन नहीं हो रहा, आर एन डी नहीं हो रही है, इंटरनेशनली अनकॉम्पिटिटिव हो रही है, देश में भी बहुत महंगा बिक रहा है सामान, तो धीरे धीरे पीएसयू लॉस में जाने लगी। ठीक है, फिर बात करते हैं प्रोविजन ऑफ लाइसेंसिंग। लाइसेंसिंग आप पता है ना हम किसकी बात कर रहे हैं, हम इंडस्ट्रियल पॉलिसी की बात कर रहे हैं 1956 की। तो ये जो Industrial Policy Resolution था 1956 का, हमने तो देखा कि शेड्यूल ए, शेड्यूल बी और शेड्यूल सी बना। उसके बाद हम बात करते हैं प्रोविजन ऑफ लाइसेंसिंग। लाइसेंसिंग देखिए, किसी भी इंडस्ट्री को चलाने के लिए प्राइवेट सेक्टर को दो जगहों पे एंट्री थी, एक तो शेड्यूल सी में एंट्री थी और शेड्यूल बी में कुछ हद तक लिमिटेड एंट्री थी। तो इन शेड्यूल्स के अंदर जो भी इंडस्ट्रियल इलाके प्राइवेट सेक्टर को अलॉट किए गए थे, अगर प्राइवेट सेक्टर को वहां पे अपना धंधा चलाना है तो लाइसेंस लेना पड़ेगा। तो एक लाइसेंस कोटा परमिट सिस्टम था। लाइसेंस मतलब किसी भी धंधे में घुसने के लिए लाइसेंस लेना पड़ेगा। कोटा मतलब आपकी प्रोडक्शन लिमिट इसको पार नहीं कर सकती, ठीक है। और परमिट मतलब कि ओवरऑल आप किसी भी चीज़ में दूसरे फील्ड में एक्सटेंड करने के लिए, अपने प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए आपको परमिट लेना पड़ेगा। मतलब लाइसेंस धंधा खोलने के लिए, कोटा आप मैक्सिमम इतना पैदा कर सकते हैं, परमिट अगर आपको एक्सेस प्रोडक्शन करनी है या किसी और बिजनेस में घुसना है तो। तो लाइसेंस, कोटा, परमिट, लेकिन इसने हमारे इनोवेटिव कैपेबिलिटीज को नुकसान भी पहुंचाया। फिर सरकार ने यहाँ पे अनाउंस किया कि भाई पब्लिक सेक्टर को बहुत हद तक एक्सपेंड किया जाएगा एक्सेलरेटेड इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए, ग्रोथ के लिए। यहाँ पे गवर्नमेंट कंपनीज को ग्लोरीफाई किया जा रहा था। कुल मिला के हम लोग बहुत हद तक रशिया और चाइना की तरफ देख रहे थे। इनफैक्ट चाइना तो उस समय पे इतना डेवलप नहीं हुआ, चाइना भी तो बाद में देखा, बट हाँ उस समय सोवियत यूनियन, सोवियत यूनियन का जो मॉडल था उसको हम लोग यहाँ पे फॉलो करने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि अभी बात हो रही है 1956 की, ठीक है। नाइनटीन एटीज़, नाइनटीन नाइंटीज़ तक आते आते हम लोग चाइना की तरफ जरूर देखने लगेंगे। और इनफैक्ट आज भी चाइना की जो सरकारी कंपनीज है वो धूम मचा रही हैं, एक इंडिया की ही सरकारी कंपनी है जो चल नहीं पाती है। फिर बात करते हैं रीजनल डाइवर्सिटी की। देखिए रीजनल डिस्पैरिटी बहुत थी, तो ये बोला गया कि जो पीएसयूज हैं इन पीएसयूज को आप बैकवर्ड और अंडर डेवलप्ड इलाकों में रखो। अब समझिए बात को, बड़े-बड़े हमारी इंडस्ट्री को हमारी प्राइम मूविंग फोर्स बनाया गया और ये बोला कि इंडस्ट्रीज को आप अंडर डेवलप्ड इलाकों में खोलो, रूरल इलाकों में खोलो, ताकि वहां के लोगों को नौकरी मिले और ओवरऑल इंक्लूसिव डेवलपमेंट हो। लेकिन आपको मैंने पहले भी पढ़ाया कि भाई इंडस्ट्री खोलने की जो लोकेशनल फैक्टर्स होते हैं वो कुछ बेसिक चीजों पर डिपेंड करते हैं कि भाई रॉ मटेरियल कितना पास है, मार्केट कितना पास है। तो भाई जैसे फॉर एग्जांपल अब पावर प्रोड्यूसिंग कोई पावर प्लांट है, तो ये लॉजिक बोलता है कि एक पावर प्लांट किसी कोल की माइन के पास खुलना चाहिए कि कोल वहां से निकला, वो पावर प्लांट में आया, वहां पे जला, इलेक्ट्रिसिटी पैदा हुई। सिमिलरली मान लो कोई फैक्ट्री अगर कोई चीज बना रही, मान लो स्टील बना रही है, तो जो स्टील कंजम्पशन सेंटर्स हो हमारे देश के, जैसे कि चेन्नई हो गया, जैसे कि गुजरात हो गया, तो इन स्टेट्स में आप स्टील प्रोड्यूसिंग प्लांट्स बनाओ ताकि आपको बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट ना करना पड़े, ट्रांसपोर्ट ना करना पड़े चीजों को। लेकिन यहाँ पे जो लॉजिक था आपका थ्योरी ऑफ इंडस्ट्रियल लोकेशन का, इसको डिफीट कर दिया। यहाँ पे हमारे पॉलिसी ने क्या बोला कि अरे भाई गांव में बनाओ, तो कहाँ से रॉ मटेरियल आएंगे, कितनी दूर आप ट्रांसपोर्ट करोगे मार्केट को, इन सब फैक्टर्स को इग्नोर किया। और इसी के लिए इन पीएसयूज को ओवरऑल प्रॉफिटेबल होने में भी बहुत समय लगा, कुछ तो प्रॉफिटेबल हो ही नहीं पाए। क्योंकि रीजनल डिस्पैरिटी भी अगर आपको दूर करनी है तो भी बिजनेस सेंस वाले डिसीजन तो लेने ही पड़ेंगे। फिर स्मॉल इंडस्ट्रीज पे फोकस, तो स्मॉल इंडस्ट्री जैसे खादी और विलेज इंडस्ट्री को बढ़ाने की बात की जाने लगी, क्योंकि इनमें एम्प्लॉयमेंट जबरदस्त तरीके से क्रिएट होता है। एग्रीकल्चर सेक्टर को भी प्रायोरिटी दी गई, लेकिन प्राइम मूविंग फोर्स आपकी इंडस्ट्री ही थी। ठीक है भाई। अब सबसे खास बात यह है कि अब 1991 तक, अब 1991 तक जो भी नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी आएगी वो इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1956 का एक छोटा सा अमेंडमेंट ही होगी, बस ये समझिए। तो बात करते हैं किसकी, अगली आपकी बात करेंगे इंडस्ट्रियल पॉलिसी स्टेटमेंट 1969 की। यहां पे क्या बताया जा रहा है, इंडस्ट्रियल पॉलिसी 56 में जो प्रॉब्लम्स थी उन प्रॉब्लम्स को एलिमिनेट करने की कोशिश की गई Industrial Policy Statement 1969 में। फिर क्या बोला जा रहा है, the experts and industrialist complained that the industrial licensing policy was serving just the opposite purpose, for it was booted. Inspired by the scholastic ideas and nationalistic feelings, the licensing policy had the following reasons. भैया देखिए, लाइसेंसिंग पॉलिसी के क्या-क्या नियम कानून है, क्या एसेंस होता है लाइसेंसिंग पॉलिसी का। पहला एसेंस तो यह है कि भैया जो रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन हो वो सबके डेवलपमेंट के लिए। दूसरा, रिसोर्स एक्सप्लॉयटेशन जो हो रहा है इंडस्ट्रीज के द्वारा वो ओवरऑल एक कह सकते हैं कि आप सस्टेनेबल तरीके से इस्तेमाल किया जाए, ठीक है, और जो सरकारी इंडस्ट्रीज है उनको ज्यादा रिसोर्स एक्सप्लॉयटेशन करने दिया जाए। फिर जो भी लाइसेंस इंडस्ट्रीज हैं वो प्राइस कंट्रोल करें गुड्स का, तो वो जो कुछ भी बनाएंगे उनके ऊपर एक प्राइस कंट्रोल लगाया जाएगा। अब इससे ज्यादा इस गुड की प्राइस नहीं रख सकते, सरकार ने नियम कानून बना रखा था। इकोनॉमिक पावर का कंसंट्रेशन नहीं होनी चाहिए। तो भारत सरकार लॉजिक क्या था कि भाई लाइसेंसिंग पावर अगर हम अपने पास रखेंगे तो कल की डेट में हम जो गरीब कंपनीज हैं या नई खुलने वाली कंपनीज हैं उनको लाइसेंस दे सकते हैं, जो कंपनी बहुत ज़्यादा बड़ी हुई उनको लाइसेंस नहीं देंगे, ताकि किसी एक कंपनी या किसी एक कैपिटल प्लेयर के हाथ में बहुत ज़्यादा पावर ना चली जाए। और ओवरऑल इस लाइसेंसिंग पॉलिसी के चलते सरकार ने सोचा कि किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन जो कि डिसएडवांटेज है वहां पे हम कंपनी बनवाएंगे, तो जब हम वहां पे कंपनी बनवाएंगे तो ओवरऑल वो पूरे के इलाके का डेवलपमेंट होगा। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। बहुत हमारे देश के ऐसे बीहड़ इलाके हैं यहाँ पे एनटीपीसी का प्लांट बन गया, गेल का प्लांट बन गया, ओएनजीसी का प्लांट बन गया, तो पहले बिल्कुल बंजर गांव था और बाद में वहां पे पूरा का पूरा एक कस्बा, पूरा का पूरा एक शहर बन गया। तो डेफिनेटली ये जो पीएसयूज हैं ये जिस भी जगह पे सेटअप किए जाते थे इन पीएसयूज के आसपास डेवलपमेंट होने लगता था, लैंड के रेट्स बढ़ जाते थे, लोग वहां पे आके रहने लगते थे, पूरा का पूरा कस्बा बन जाता था, ठीक है। लेकिन अब बात ये थी कि ये जो मैंने आपको ऑब्जेक्टिव्स बताए इंडस्ट्रियल पॉलिसी के और उसके अंदर जो लाइसेंसिंग है उसके, इन ऑब्जेक्टिव्स को उल्टा हो रहा था, ठीक है, इन ऑब्जेक्टिव्स का उल्टा हो रहा था इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1951 में। तो जो खानदानी रईस थे, पावरफुल डिस्ट्रीब्यूशन हाउसेस थे, इंडस्ट्रियल हाउसेस थे, तो ये पावरफुल इंडस्ट्रियल हाउसेस अपना जुगाड़ लगा के जैसे तैसे करके लाइसेंस ले ही लेते थे, और जो नए पोटेंशियल एंटरप्राइजेस थे उनको लाइसेंस नहीं मिल पाता था, उनका लाइसेंस रोक दिया जाता था। तो पावरफुल, अब देखिए पॉलिसी क्यों बनाई गई लाइसेंसिंग की, ताकि सरकार अपनी सुरक्षा से अपना दिमाग इस्तेमाल करके किसी भी एक पर्टिकुलर इंडस्ट्रियल हाउस को बहुत ज्यादा बड़ा ना होने दे और नए इंडस्ट्रियल हाउसेस को आगे आने का चांस दे। लेकिन एक powerful industrial houses political connection बना के नए नए लाइसेंसेस ले लेता था, ठीक है ना, और एक नए बेडिंग एंटरप्रेन्योर को दबा देता था।
फिर बात क्या थी कि भैया जो प्राइस रेगुलेशन पॉलिसी थी, देखिए लाइसेंसिंग का काम यह था कि प्राइस रेगुलेशन कुछ इस प्रकार से हो कि पब्लिक के पास सस्ते गुड्स पहुंचे। लेकिन बात यहाँ पे यह थी कि सस्ते गुड्स तो पहुंच रहे थे पब्लिक के पास, लेकिन इन प्राइवेट कंपनीज को भी केंद्र सरकार की तरफ से बहुत सी सब्सिडीज मिल रही थी। ये प्राइवेट कंपनी बोलती थी कि भाई हमको इस धंधे में यहाँ यहाँ पे परेशानी हो रही है, तो अगर इसको इतना सस्ता करना है तो इतना सरकार को पैसा देना पड़ेगा, तो सरकार से पैसा पहुंच जाता था इन प्राइवेट कंपनीज के पास और फिर वो सब्सिडी की तरफ जाता था। तो फिर क्या मतलब है, प्राइवेट कंपनीज को तो अपनी कैपेबिलिटी के दम पे सस्ता प्रोडक्शन करना था, वो नहीं हो रहा था यहाँ पे। तो फिर ये सब चीजें, और फिर मोनोपोली क्रिएट करने की कोशिश की गई यहाँ पे। पुराने इंडस्ट्रियल और ताकतवर इंडस्ट्रियल हाउसेस नए इंडस्ट्रियल हाउसेस के आगे आने ही नहीं दे रहे थे। बहुत सारे सेल आउट्स, टेक ओवर्स, छोटी मोटी कंपनीज को खरीद लेना। तो यहाँ पे ओवरऑल बहुत शिकायतें होने लगी। इस लाइसेंसिंग पॉलिसी के अगेंस्ट एक एजिटेशन सर होने लगा। ट्रेडिंग कम्युनिटी सामने आके बोलने लगी कि भाई ये तो कुछ बड़े एंटरप्रेन्योर्स पूरा का पूरा इकोनॉमिक सिस्टम टेक ओवर करना चाहते हैं, हम क्या करें। फिर सरकार को भी समझ में आया कि एजिटेशन हो रहा है, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। बहुत सारी कमिटीज बनाई गई, कमिटी से बोला गया कि भाई अपनी रिकमेंडेशंस दो। तो ओवरऑल लाइसेंसिंग पॉलिसीज के ऊपर रिकमेंडेशंस बहुत सी कम्युनिटी ने दी। स्वामीनाथन कमेटी उन्नीस सौ चौंसठ में बनी थी 1964, महालनोबिस कमेटी बनी 1964 में, आर के हजारे कमेटी बनी 1967 में, एस दत्त कमेटी बनी 1969 में। फिर एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन जो आया था 1969 ने, उसकी उसने भी शॉर्ट कमिंग बताई इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1956 की। तो ऐसी बहुत सी यहाँ पे कमेटी बनाई गई और इन कमेटी के आधार पर फाइनली कुछ डिसीजंस लिए गए। 1969 की जब इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग पॉलिसी आई तो क्या चेंजेस किए गए। पहला चेंज तो यह किया गया कि भाई monopolistic and restrictive trade practices act को यहां पे पास किया गया। मोनोपोलिस्टिक एंड रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड मतलब अगर कोई भी बिजनेस हाउस किसी भी प्रकार की मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसी को मार्केट में लाने की कोशिश कर रहा है या फिर ट्रेड प्रैक्टिसेस को कैसे भी करके रिस्ट्रिक्ट कर रहा है, तो उनको रोका जाएगा। काम क्या था इस एक्ट का? To regulate the trading and commercial practices of the firms and checking monopoly and concentration of economic power. फिर क्या बोला गया कि वो फर्म्स जिनके एसेट्स 25 करोड़ या फिर 25 करोड़ से ज्यादा है, उनके ऊपर एक कंडीशन लगाई गई भारत सरकार के द्वारा कि आप किसी भी एक्सपेंशन से पहले, किसी भी ग्रीनफील्ड वेंचर से पहले, किसी भी और फर्म को टेक ओवर करने से पहले गवर्नमेंट से सरकार परमिशन लोगे। तो मतलब वो कंपनियां जिनके ओवरऑल एसेट्स 25 करोड़ से ज्यादा है, अब समझिए बात को, 1969, 1970 के समय पे एक कंपनी अगर किसी का टर्नओवर 25 करोड़ हो, वो अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। वो 2021 नहीं था, उस समय पे 25 करोड़ की बहुत औकात होती थी। तो अगर कंपनी की औकात 25 करोड़ की ज्यादा है, उसके एसेट्स 25 करोड़ से ज्यादा है, तो अगर वो कंपनी किसी भी दूसरे फील्ड में एक्सपेंड कर रही है या फिर कोई ग्रीनफील्ड वेंचर शुरू कर रही है, ग्रीनफील्ड वेंचर मतलब किसी भी बिजनेस को शुरुआत से शुरू करना, ठीक है ना, एकदम नए तरीके से शुरू करना, या फिर वो कंपनी किसी भी और कंपनी को अक्वायर कर रही है, तो तीनों ही केसेस में इस कंपनी को सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी। अब ये जो अपर लिमिट थी 25 करोड़ के एसेट्स वाली, इसको 1980 में 50 करोड़ कर दिया गया और 1985 की इंडस्ट्रियल पॉलिसी में 100 करोड़ कर दिया गया।
तो 1980 में 50 करोड़ से ऊपर वाली कंपनी को परमिशन लेनी पड़ेगी और विद इफेक्ट फ्रॉम 1985 100 करोड़ से ऊपर वाली कंपनी को परमिशन लेनी पड़ेगी। गॉट इट और इन सब चीजों को इंप्लीमेंट करने के लिए एक एमआरटीपी कमीशन बनाया गया, ठीक है ना, monopolistic and restricted trade practices commission. तो ये था Industrial Policy Statement of 1969। फिर आया Industrial Policy Statement of 1973। Industrial Policy Statement of 1973 ने कुछ और नई चीजें जोड़ी यहाँ पे। यहाँ पे एक टर्म इंट्रोड्यूस किया गया जिस टर्म का नाम था कोर इंडस्ट्रीज। आज सुनते हो ना भाई आप, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के अंदर 8 कोर इंडस्ट्रीज हैं। तो वो जो कोर इंडस्ट्रीज का उदय था ना, वो यहीं से हो रहा था। तो इकोनॉमी के लिए जो सबसे ज्यादा फंडामेंटल इंपॉर्टेंस की जो कंपनीज थी उनको कोर सेक्टर में रखा गया। इसमें आती हैं iron and steel, cement, coal, crude oil, oil refining and electricity. शुरुआत में इन इंडस्ट्रीज को बेसिक इंडस्ट्री बोला गया, Infrastructure इंडस्ट्री बोला गया और बोला गया कि भाई देश के डेवलपमेंट के लिए इन इंडस्ट्रीज का डेवलप होना बहुत जरूरी है। और ये जो 6 कोर इंडस्ट्री शुरू में आइडेंटिफाई की गई, इसमें से ज्यादातर जो इंडस्ट्रीज थी वो शेड्यूल ए में थी। और आपको पता है कि schedule A of the industrial policy 1956 क्या बोलती है कि शेड्यूल ए के अंदर अगर कोई कंपनी आ रही है तो वहां पे जो करेगी केंद्र की सरकार करेगी और कुछ नहीं कर सकता। लेकिन इसमें से दो कंपनीज ऐसी थी जो कि शेड्यूल ए के अंदर नहीं आती थी। तो जो शेड्यूल ए के अंदर नहीं आती थी वहां डेफिनेटली स्टेट गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट और प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट हो सकता था। Got it? वो कौन कौन सी कंपनी थी हम आगे देखेंगे। तो मतलब 6 कोर इंडस्ट्रीज हैं, ठीक है, सारी की सारी शेड्यूल में में दो छोड़ के, वो दो कौन सी वो आगे देखेंगे। फिर क्या बोला गया, the private firms eligible to apply for such licenses were suppose to have total assets of 20 crore और मोर। जो प्राइवेट फर्म्स यहाँ पे इन पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज में अप्लाई, मतलब वो इंडस्ट्रीज जो कि शेड्यूल ए में नहीं आ रही और कोर इंडस्ट्री है, तो कोई प्राइवेट फर्म अगर उसमें अपना बिजनेस धंधा खोलने के लिए अप्लाई कर रहा है तो कम से कम 20 करोड़ का उसका एसेट होना चाहिए। उस समय पे 20 करोड़ बड़ी बात थी, जैसा कि मैंने आपको बताया। कुछ इंडस्ट्रीज को रिजर्व लिस्ट में रखा गया। रिजर्व लिस्ट मतलब कि इनमें बड़ी कंपनीज इन्वेस्ट नहीं कर सकती, केवल स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेस ही इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि बड़ी कंपनी फिर उसको भी मोनोपोलाइज करेंगी। और ज्वाइंट सेक्टर का यहाँ पे कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया। ज्वाइंट सेक्टर मतलब एक केंद्र सरकार एक प्राइवेट कंपनी के साथ ज्वाइंट पार्टनरशिप कर सकती है, राज्य की सरकार प्राइवेट कंपनी के साथ पार्टनरशिप कर सकती है। ओवरऑल केंद्र, राज्य और प्राइवेट सेक्टर तीनों मिलकर एक एंटरप्राइज में भी पार्टनरशिप कर सकते हैं। कुल मिला के ओवरऑल यहाँ पे थोड़ा बहुत प्राइवेट सेक्टर की तरफ जो सपोर्ट था सरकार का वो नजर आ रहा था। हल्का फुल्का यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर को सरकार सपोर्ट करने की कोशिश कर रही थी। फिर फॉरेन एक्सचेंज के रिस्पेक्ट में भी यहाँ पे कुछ चेंजेस किए गए। भारत सरकार के पास फॉरेन एक्सचेंज का क्रंच आ रहा था। फॉरेन एक्सचेंज का क्रंच इसलिए आ रहा था क्योंकि फॉरेन से पैसा इंडिया के अंदर आना थोड़ा मुश्किल था, क्लोज्ड इकोनॉमिक पॉलिसी थी हमारी। तो इसीलिए जो पुराना एक्ट था ना, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, जिसको 1970 आप कह सकते हो 3 में पास किया गया, तो फॉरेन एक्सचेंज को रेगुलेट करने के लिए, हमारे देश में फॉरेन एक्सचेंज को और लाने के लिए फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट लाया गया 1973 में। लेकिन जितने भी एक्सपर्ट्स हैं उसने इसको ड्रैकोनियन एक्ट कहा। इनफैक्ट उस समय की जो बिजनेस क्लास थी वो आगे आने वाले कई सालों तक ये बोलती रहेगी कि भाई ये फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट तो हमारे लिए और मुसीबत और क्रिएट कर रहा है, काम तो ये कुछ कर नहीं रहा है। तो डेफिनेटली इस फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट को हमारे फॉरेन एक्सचेंज के क्रंच को सॉल्व करने के लिए लाया गया था, बट उसने ओवरऑल हालत खराब कर दी। अभी आगे इसको बदला जाएगा, फेरा को कब बदला जाएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है भाई। फिर दुनिया भर की जो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस थी उनको यह बोला गया कि ठीक है भाई आप लिमिटेड बेसिस पे सब्सिडरी सेटअप कर सकते हो कंट्री में, लेकिन फिर वही प्रॉब्लम है, शेड्यूल ए में कर नहीं सकते, शेड्यूल बी में लिमिटेड कर सकते हो, शेड्यूल सी और शेड्यूल बी की लिमिटेड कंपनी में इंटरेस्टेड है अगर एमएनसी तो वो आप आके इंडिया में इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट बात करते हैं Industrial Policy Statement 1977 की। ये जो Industrial Policy Statement आया 1977 का, ये एक चेंज्ड पॉलिटिकल एनवायरनमेंट में आया था। इमरजेंसी के बाद जो इलेक्शन हुए थे उसमें इंदिरा गांधी जी की सरकार गिर गई थी। 1975 से लेकर 1977 तक इमरजेंसी चली थी, आपको पता है। 1977 में सरकार बदल गई। बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में कौन से पॉलिटिकल पार्टी का कोalition आया था, और इस नई पॉलिटिकल पार्टी के कोalition ने क्या बोला कि भाई ये जो इंदिरा गांधी जी की कांग्रेस की सरकार है ये तो बहुत बेकार इकोनॉमिक पॉलिसी लेके आ रही है, इंडस्ट्रियल पॉलिसी लेके आ रही है, हम तो भाई गांधीयन सोशलिस्टिक व्यू को मानते हैं, और गांधीयन सोशलिस्टिक व्यू को मानते हुए ये इकोनॉमी को रिग्रेसिव डायरेक्शन में ले गए, पीछे की तरफ ले गए। तो इन्होंने बोला कि भाई जो भी अननेसेसरी इलाके हैं वहां पे हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट को नहीं आने देंगे। अब अननेसेसरी इलाकों में फॉरेन इन्वेस्टमेंट को नहीं आने देंगे, इसका क्या मतलब हुआ? इसका तो यही मतलब हुआ ना, अब सब अननेसेसरी ही है यार। तो कुल मिला के इन्होंने ये बोल दिया कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट हमको चाहिए ही नहीं। अब ये ये नहीं समझ पाए, देखिए 1973 की इंडस्ट्रियल पॉलिसी में भारत सरकार बहुत लंबे समय के बाद ये समझ पाई थी कि हमारे देश की ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए हमें फॉरेन कैपिटल और टेक्नोलॉजी की जरूरत है, ये बात सबको क्लियर हो गई थी। लेकिन यहाँ पे अपने पॉलिटिकल गेन्स के लिए 1970 की सरकार ने बोला कि नहीं भाई, हम तो गांधीयन सोशलिस्टिक व्यू को मानेंगे, फॉरेन इन्वेस्टमेंट हमको नहीं चाहिए। तो इन्होंने कंप्लीटली नो बोल दिया फॉरेन इन्वेस्टमेंट को। फिर यहाँ पे एम्फेसिस दिया गया किसके ऊपर? विलेज इंडस्ट्रीज के ऊपर, और विलेज इंडस्ट्री में भी स्मॉल और कॉटेज इंडस्ट्रीज पे एम्फेसिस दिया गया। फिर decentralised industrialisation was given attention with the objective of linking the masses to the process of industrialisation. Decentralised industry क्या मतलब कि भाई ओवरऑल इंडस्ट्रियलाइजेशन सेंट्रलाइज नहीं होना चाहिए, लोकल लेवल पे जो थोड़ा बहुत इंडस्ट्रियलाइजेशन कर सकते हो आप करो। जो डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्रियल सेंटर्स थे वो इसी समय बने थे। हालांकि मैं आपको ये बता दूं कि जो डिसेंट्रलाइज्ड इंडस्ट्रियलाइजेशन है ना, ये बुरा नहीं है। ओवरऑल लोकल लेवल पे, रूरल लेवल पे, सबअर्बन लेवल पे इस प्रकार का डिसेंट्रलाइज्ड इंडस्ट्रियलाइजेशन की जरूरत है। अगर सेंट्रल लेवल पे जरूरत है तो लोकल लेवल पे भी जरूरत है। तो डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंटर बनवाए यहाँ पे सरकार ने और बोला कि भाई छोटी छोटी स्मॉल और कॉटेज इंडस्ट्री मैसिव स्केल पे बनाई जाएंगी।
तो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन को यहाँ पे एम्फेसाइज किया गया, खादी और विलेज इंडस्ट्रीज को यहाँ पे रीओरिएंट किया गया, लेवल ऑफ प्रोडक्शन पे ध्यान दिया गया, एसेंशियल कमोडिटीज जो कि हर दिन इस्तेमाल होती है उनकी प्राइसेस पे ध्यान दिया गया। कुल मिला के इस प्रकार की एक्टिविटीज यहाँ पे करी। लेकिन देखिए एक चीज इन्होंने गड़बड़ कर दी, इन्होंने फॉरेन इन्वेस्टमेंट रोक दी, और ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट रोकना सही नहीं था क्योंकि इसके बड़े नुकसान हुए। आप देखोगे कि जब फॉरेन इन्वेस्टमेंट को रोका गया ना इंडिया के अंदर, तो बहुत सारी कंपनीज ऑलरेडी इंडिया के आके धंधा कर रही थी। जैसे फॉर एग्जांपल एक एमएनसी है कोका कोला। अब कोका कोला तो अपनी कोल्ड ड्रिंक बेचता है इंडिया के अंदर, तो कोल्ड ड्रिंक बेच रहा है तो उससे सरकार की कोई स्ट्रेटेजिक प्रॉब्लम तो है नहीं। हेल्थ इश्यूज कह लो, उस समय पे उतना हेल्थ इश्यूज की बात नहीं करते थे लोग, आज थोड़ी हेल्थ अवेयरनेस ज्यादा हो गई है। लेकिन सबसे खास बात यह है कि Industrial Policy Resolution 1977 ने क्या बोला कि अनइम्पॉर्टेंट इंडस्ट्रीज में फॉरेन इन्वेस्टमेंट की जरूरत तो है नहीं। तो मतलब कि जो ड्रिंक है, जो आपकी कोल्ड ड्रिंक है पीने वाली, तो अनइम्पॉर्टेंट इंडस्ट्री होगी। मतलब कोका कोला जो यहाँ पे धंधा सेटअप किया था, कोका कोला को बोला कि भैया तुम निकलो यहाँ से, तुम्हारा नहीं चाहिए। फिर बहुत सारी कंपनी थी जैसे computer giant IBM, automobile player Chrysler, ये सब लोग इंडिया के अंदर इन्वेस्ट करने में इंटरेस्टेड थे, सरकार के बाद बातचीत कर रहे थे। जैसे ही नई Industrial पॉलिसी आई ये सब लौट गए। तो ओवरऑल जो थोड़ा बहुत हमारे यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन होता, हमारे यहाँ पे फॉरेन कैपिटल आता, टेक्नोलॉजी आता, वो Industrial Policy Resolution 1977 की वजह से रुक गया। फिर आया Industrial Policy Resolution 1980 और यहाँ पे फिर से इंदिरा गांधी जी की सरकार आ गई। उन्होंने इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1977 को रिवाइज किया, ठीक है। कुछ पुरानी चीजें इन्होंने रहने दी, बाकी सारी चीजें उन्होंने हटा दी। फॉरेन टेक्नोलॉजी और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को इंडिया के अंदर अलाउ किया गया, बशर्ते कि वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर लेके आए। जो एमआरटीपी लिमिट थी उसको 50 करोड़ कर दिया गया। डीआईसी को कंटिन्यू किया गया। आप ये देखिए, district industrial centre, decentralised industrialisation. मैंने आपको बताया था ना कि जनता पार्टी के समय पे ये जो आपकी Industrial Policy Statement आया था, जिसमें आपकी डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंटर बनाई जाने की बात की जा रही थी, ये district industry centre local level पे डेवलपमेंट में बहुत यूजफुल थे और ये कांग्रेस सरकार समझती थी, इसलिए इनको Industrial Policy Resolution 1980 में हटाया नहीं गया, इनको प्रमोट किया गया, ठीक है। और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अलाउ कर दिया गया, जो कि आपकी 1977 वाली सरकार ने मना कर दिया था। इंडस्ट्रियल लाइसेंसेस को सिंप्लीफाई किया गया। ओवरऑल प्राइवेट इंडस्ट्रीज को एक्सपेंड करने के लिए एटीट्यूड को थोड़ा लिबरल किया गया। लेकिन ये लिबरल एटीट्यूड भी अभी भी आप कह सकते हो प्राइवेट सेक्टर एंटरप्राइजेस के लिए उतना यूजफुल नहीं था। फिर आ जाते हैं Industrial Policy Resolution of 85 and 86। तो भाई 85 और 86 में जो कुछ भी अनाउंस किया गया वो ऑलमोस्ट सेम ही है। तो यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट को और सिंप्लीफाई करने की बात की जा रही थी। नए नए इंडस्ट्रियल इलाके में फॉरेन कंपनीज को अपॉर्चुनिटी दी जा रही थी कि आप यहाँ के आके इन्वेस्ट करिए। लेकिन जो सबसे बड़ी शर्त थी वो ये थी कि अगर आप इंडिया में आके इन्वेस्ट करते हैं तो आपको टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करना पड़ेगा। फिर क्या बोला गया, equity holding of the MNC in the Indian subsidiaries could be up to 49% with the Indian partner holding the rest of the 51% shares. मतलब कि अगर बाहर से कोई फॉरेनर आके इंडिया के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है विद टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, तो इंडिया के किसी कंपनी में वो मैक्सिमम 49% शेयर्स होल्ड कर सकता है। 51% शेयर कम से कम इंडियन पार्टनर्स के पास होने चाहिए जो कि इंडिया में बेस्ड है। तो मान लो टाटा कंपनी ने बाहर से किसी जीई कंपनी ने आके इन्वेस्ट किया, ये मैं बात कर रहा हूँ 1985 की, तो टाटा कंपनी का मैक्सिमम 49% ही ले सकती है जी, बाकी 51% इंडियन इन्वेस्टर्स के पास होना चाहिए। ये सरकार ने नियम निकाला Industrial Policy Resolution 1985 1986 की तरफ। फिर मैंने आपको बताया था कि एमआरटीपी लिमिट को यहाँ पे 100 करोड़ कर दिया गया, मतलब ओवरऑल 100 करोड़ की अगर कंपनी है और ये कंपनी अगर कहीं बिजनेस एक्सपेंड कर रही है, ग्रीन फील्ड वेंचर चला रही है, ठीक है, किसी नई चीज में प्रोडक्शन बढ़ा रही है, तो उस केस में उसको सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी। 100 करोड़ से नीचे की कंपनीज को परमिशन नहीं लेनी पड़ेगी। इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग को यहाँ पे सिंप्लीफाई करने की कोशिश की गई। कंपल्सरी लाइसेंस अब केवल चौसठ इंडस्ट्रीज के लिए बचा। सनराइज इंडस्ट्रीज जैसे कि टेलीकम्युनिकेशन, कंप्यूटराइजेशन और इलेक्ट्रॉनिक्स, उनको हाई लेवल का टेंशन दिया गया। फिर भाई आप देखोगे कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को मॉडर्नाइज करने की बात की गई, उसको प्रॉफिटेबल बनाने की बात की गई, ठीक है, इंपोर्टेड रॉ मटेरियल्स को बूस्ट किया गया। ओके, फिर आप देखोगे कि एग्रीकल्चर सेक्टर में भी एक प्रकार की साइंटिफिक अप्रोच लेने की यहाँ पे बात की गई। बहुत सारे टेक्नोलॉजी मिशन यहाँ पे लॉन्च किए गए ताकि एग्रीकल्चर सेक्टर को और वायबल बनाया जा सके। और आप देखेंगे कि आगे आने वाले समय में डब्ल्यूटीओ पे भी बातचीत होगी। तो ये जो इंडस्ट्रियल पॉलिसीज हैं ये इस समय पे बन रही थी इंडिया में 1985 1986 में, जब डेवलप्ड कंट्रीज डब्ल्यूटीओ को बनाने की बात कर रही थी। डब्ल्यूटीओ आपका 1985 general agreement on tariff and trade, 1985 1995 में आया था गैट आपका डब्ल्यूटीओ, ठीक है, उरुग्वे राउंड्स ऑफ टॉक आपको पता होगा। लेकिन डब्ल्यूटीओ बनाने की मांग आपकी 1985 से ही हो रही थी, डेवलप्ड कंट्रीज ये मांग कर रही थी, क्योंकि दुनिया भर की जो डेवलप्ड कंट्रीज थी उनको पता था कि डेवलपिंग मार्केट्स में असली आबादी है, तो अगर हमको मार्केट चाहिए तो डेवलपिंग इकोनॉमीज को डब्ल्यूटीओ के फोल्ड के अंदर लाना पड़ेगा, तो एक बड़ा मार्केट बनाना पड़ेगा और इस बड़ा मार्केट में हर्डल्स जो हैं ग्लोबल ट्रेड के वो कम करने पड़ेंगे। ठीक है भाई, तो ये थी हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसीज। आई होप आपको इंडस्ट्रियल पॉलिसीज का लॉजिक हल्का फुल्का समझ में आ गया हो। अब हम अगले पे पहुंचेंगे जो मेन हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसी, इंडस्ट्रियल पॉलिसी ऑफ 1991। पूरी इंडस्ट्रियल पॉलिसी ऑफ 1991 को अगली वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे और उसके बाद मैं कोशिश करूंगा कि डिसइन्वेस्टमेंट के बारे में आपको जल्दी जल्दी बताऊं। देखिए एक वीडियो में जितना मैक्सिमम बता सकता हूं बता रहा हूं। Ramesh Singh की सारी वीडियोस आधे घंटे से ज्यादा की होती हैं, कुछ तो चालीस पचास मिनट की भी होती हैं। मैं एक से एक वीडियो में ज्यादा से ज्यादा टॉपिक कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ। आई होप आपको ये मेरा एफर्ट पसंद आ रहा होगा। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा, आपके शेयरिंग से मुझे काफी मदद मिल जाती है। और अगर हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के बेल को इंस्टाग्राम पे चाहे तो फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है।